Hello everyone, this is Pawan Sharma and friends, I welcome you all to my channel. और गाइज, uh, पिछले कुछ वीक से जैसे मैं आपको कभी भी कॉल्स देता हूँ या आपके कभी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज के बारे में बात करते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जो रिलेटेड होते हैं एक प्लेटफॉर्म को लेकर, या कहीं ना कहीं जाके आपके क्वेश्चंस होते हैं कि ये कैसे किया जाए। जैसे अभी मार्जिन हमारा गिरा है तो उसमें मार्जिन गिरने का मतलब ये नहीं कि जो हमारा मार्जिन में अभी 85% तक डिस्काउंट मिला है ऑप्शन स्ट्रैटेजीज में, इसका मतलब ये नहीं है कि आप ऑप्शन स्ट्रैटेजीज को बिल्ड करेंगे तो you will not require it. लेकिन बहुत सारे ऐसे फीचर्स होते हैं जहाँ पे हम उनको अगर यूज़ करेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, पैसा कम यूटिलाइज होगा। तो उनमें से एक है। तो चलिए बात करते हैं उसको। इसके लिए मैं आपको जो Upstox का अकाउंट है जिसको हम यूज़ करते हैं, मैं भी अपने पर्सनल ट्रेडिंग के लिए यूज़ करता हूँ, मैं उसको आपको बताऊंगा कि क्या-क्या नए फीचर्स हैं उसके अंदर और कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं for your option strategies and even for your analysis also. और गाइज, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर उसको सब्सक्राइब कीजिए। Just click on the subscribe button here and you will get all the information whenever I post such videos in the future also. तो चलिए उसके लिए जाते हैं Upstox का अकाउंट। I am good. देखिए Upstox का एक पहली चीज़ तो अभी क्या है कि जो रिसेंटली Upstox ने ट्रेडिंग व्यू के साथ में जो टाई अप किया है, बहुत से लोग ज़ीरोधा पे क्यों जा रहे थे क्योंकि उनका जो टाई अप था वो ट्रेडिंग व्यू के साथ था। That is one reason where most of the people were going. क्यों? ट्रेडिंग व्यू के अंदर बहुत सारे नए फीचर्स हैं, नए इंडिकेटर्स हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी पॉपुलर हो चुका है। तो अगर आप ट्रेडिंग व्यू पे जाएंगे तो वही फीचर्स अब आप Upstox में मिल जाएंगे। तो पहला तो ये चीज़ हो गया। दूसरा जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आता है वो अब आता है धीरे धीरे जब इन्होंने रिवाइव किया है तो रिवाइवल में क्या आया है, <clears throat> देखिए यहाँ पे आपके इंडेक्सेस मिलेंगे, इंडेक्सेस हैं, फेवरेट है और इंट्राडे ये मेरी लिस्ट है, वॉच लिस्ट जो मैंने बनाई है। लेकिन इंडेक्सेस में आपका सवाल आया था मेरे लिए कि आपको सेक्टर एनालिसिस कैसे करने हैं, तो ये सारे सेक्टर्स के देख रहे हैं आप चार्ट, निफ्टी मीडिया का चार्ट आप देख सकते हैं, आपने एफएमसीजी का चार्ट आप देख सकते हैं। देखिए चार्ट का मतलब चार्ट ही होता है, चार्ट में बहुत ज़्यादा मेजर मूवमेंट नहीं आती है। तो अगर चार्ट की आप बात करते हैं तो चार्ट में आपको अगर, अ, सपोर्ट रेसिस्टेंस को अगर आपने आइडेंटिफाई करना आता है तो आप यहाँ से भी आराम से वो कर सकते हैं। निफ्टी फार्मा का चार्ट हो गया, ठीक है, और आप निफ्टी का है इंडेक्स हो गया। तो निफ्टी इंडेक्स की बात करें या बैंक निफ्टी इंडेक्स की बात करें तो इसमें और बहुत सारे फीचर्स आपके ऐड हो जाते हैं। कैसे? निफ्टी इंडेक्स में आप देखिएगा, यहाँ आप क्लिक कर मोर करेंगे तो ये तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं, यहाँ सेंसेक्स ऐड है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आपका बैंक निफ्टी ऐड कर लेता हूँ, टिकर ऑन the right, तो यहाँ पे सेंसेक्स के बाद बैंक निफ्टी आ गया। अब मुझे वापस जाना है निफ्टी पे। Can you see option chain? अब आपको बार बार एनएसई की वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है। जैसे हम यहाँ जाते हैं, यहाँ पे आपने मार्केट डेरिवेटिव्स किया और आप डेरिवेटिव मार्केट्स में जाएंगे, Option Chain पे जाएंगे, तो you might not always want to go here. और अभी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो भी गया है इसमें जो है, मुझे अभी भी पुराना वेबसाइट ज़्यादा पसंद है as compare to the NSE new site.
तो जिसकी वजह से मुझे यहाँ पे Option Chain आया। दूसरा एक बड़ा इंटरेस्टिंग है, जब मैं आपको Option Chain का रीड कराता हूँ तो आपने नोटिस किया होगा मैं आपको कॉल के वेल जो है ओपन इंटरेस्ट बताता हूँ। तो देखिए सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट यहाँ बिल्ड हुआ है। कैसे? क्योंकि इतना बड़ा ग्रीन साइन है वो यहाँ पे दिख रहा है मुझे, which means sixteen lakh thirty five thousand नए बिल्ड हुए हैं एट टेन थाउजेंड और टोटल है एटीन लैक्स पे। और इधर देखेंगे यहाँ पे नीचे you will see here that here ninety seven thousand पे ज़्यादा कॉल यहाँ पे राइटिंग हुआ है। तो पहली चीज़ तो ये हो गया आपके, देखिए पूरा पूरा। अच्छा, आप यहाँ से अगर आपको कोई ट्रेड लेना है तो आप यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि कहाँ कहाँ पे ये लाइव मार्केट में भी अपडेट होता रहता है। तो अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो you will see है, जिस भी स्ट्राइक प्राइस पे क्लिक करेंगे उसके सामने चार्ट, उसका बाय साइड और सेल साइड आ जाता है। आपको बाय करना है, सेल करना है, आप यहाँ कर सकते हैं। आपने बाय किया, आपको क्वांटिटी अपने आप आ जाएगा, आपको डबल करना है वन फिफ्टी हो जाएगा, ट्रिपल करना है टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। बाय करेंगे and all these market will गया। बट let's say आपको सेल करना है, सेलिंग में आपका जो रिक्वायरमेंट होता है वो ज़्यादा होता है, लगभग अराउंड कभी कभी वन लाख रुपीज़ चाहिए होता है, कभी forty thousand, sorry forty five, one point four five चाहिए होता है। लेकिन what if आपको एक पूरा स्ट्रेटजी बनाना है, मान लीजिए आपको एक स्प्रेड बनाना है। स्प्रेड का मतलब होता है एक बाय करना, एक सेल करना। तो अगर मैं पुट स्प्रेड की बात करता हूं तो पुट स्प्रेड में आपने क्या करना है, टेन थाउजेंड को बाय करना है और नाइन्टी सेवन को सेल करना है। तो मैं क्या करूंगा, स्ट्रेटजी मोड में जाऊंगा और मैं स्ट्रेटजी मोड में जाने के बाद में आपने क्या किया, टेन थाउजेंड को बाय किया, ये आ गया मेरा, और मैंने नाइन्टी सेवन को आके सेल किया, सेल कर दिया। यहाँ पे क्या होता है कि आपको अलग-अलग प्रीमियम पे करना पड़ेगा। अगर आपने पहले सेल किया है तो आपका वन लाख फोर्टी थाउजेंड या one lakh thirty five thousand block हो जाएगा। जब आप दूसरा बाय करेंगे तो आपका जो अमाउंट है वो रिलीज होगा और उसको टोटल जो अमाउंट मेरे ख्याल से इसमें लगेगा समवेयर अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़। तो मतलब ये है कि आपका अराउंड वन लाख प्लस का अमाउंट रिलीज हो जाएगा। लेकिन वो तब होगा जब आपके पास में वन लाख रुपीज़ होंगे। ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना, आपको Basket Order में ही जाएंगे आप, आप दोनों का ऑर्डर आ गया, आप दोनों को रिव्यू कर लीजिए और इसको लिमिट ना करके मार्केट कर लीजिए और इसको ऐड कर दीजिए और रिव्यू ऑर्डर एंड एग्जीक्यूट। इसमें क्या होगा, आपके अकाउंट में अगर सिक्सटीन ट्वेंटी थाउजेंड ही है तो भी आपका जो है स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट हो जाएगा। और यहाँ देखिए सबसे इंटरेस्टिंग बात जो मुझे अच्छा लगता था कि बार बार आके हमें उसको चेक करना पड़ता सबसे ज़्यादा कहाँ बिल्डअप हो रहे हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा बिल्डअप कहाँ हो रहे हैं हमारे पास में, फिफ्टीन थाउजेंड पे। यहाँ देखिए नाइन्टी सिक्स पे बिल्डअप हो रहे हैं। और इसी तरीके से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। धीरे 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 आपको आइडिया हो जाएगा कि कहाँ पे क्या है। दूसरा आपके पास में क्या है, अगर आपको एक चार्ट ने ओपन किया आपने, जैसे चार्ट था हमारे पास में, let's say any chart, निफ्टी के में चले जाते हैं, जैसे भारती एयरटेल है तो you get your buy, you get your sell here. Option chain आपको यहाँ से मिल जाएगा, स्टॉक्स का भी। यहाँ पे जाएंगे, मोर पे जाके you click on chart here, तो ये है आपका कौन सा चार्ट, नॉर्मल चार्ट है, ठीक है। अगर आपको चाहते हैं स्विच टू ट्रेडिंग व्यू, तो क्लिक करेंगे स्विच टू ट्रेडिंग व्यू, तो देखिए आपके पास में ये आपका चार्ट आ गया ट्रेडिंग व्यू का। तो ट्रेडिंग व्यू के सारे इंडिकेटर्स आप यहाँ यूज़ करते हैं, आपको फिर अलग अकाउंट ओपन करने की जरूरत नहीं। मैंने देखा है बहुत से लोग हैं ट्रेडिंग व्यू को अपना अकाउंट ओपन करके रखते हैं अलग चार्ट देखने के लिए, वो आपको करने की जरूरत नहीं है। आपको पॉपअप करना है, आप चार्ट को पॉपअप कर सकते हैं। ओके, तो आप पॉपअप कैसे कर सकते हैं, अब आप स्विच टू I Q करेंगे, आप यहाँ से जाएंगे और अब you can change your chart also. Okay, so आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। स्टडीज़ का मतलब है जो जो आपको इंडिकेटर लगाने हैं। बहुत सारे इंडिकेटर जो डिमांड में थे, तो उसमें से एक इंडिकेटर था जो मुझे अभी रिसेंटली पता चला है कि नया ऐड हुआ है, and that indicator is stochastic RSI. जो नया इंडिकेटर स्टोकेस्टिक आरएसआई है, आप इसको देख सकते हैं। कहाँ गया stochastic, stochastic S, right, this one, this has both the indications of stochastic also और आरएसआई आल्सो। पहले तो आप स्टोकेस्टिक यूज करते हैं, उससे अलग हटके आप आरएसआई यूज करते हैं, तो दोनों का ही कॉम्बिनेशन आपको यहाँ मिल गया कि स्टोकेस्टिक और आरएसआई दोनों आपको मिल जाएगा। So you can use it. So this is one addition. और ये देखिए आपका ये, ये है चार्ट बाय ट्रेडिंग व्यू, तो इसका मतलब ये सारा चार्ट आपका ट्रेडिंग व्यू के थ्रू बनता है। So you can implement your strategies here, your indicators and everything you can plot here from the right bar. तो यहाँ से आपका ये यूज़ करते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इसमें अगर आपके पास में जैसे पोजीशन ऑर्डर्स हैं आप सारे चेक कर लीजिए, ये पोजीशन से आप सारे चेक कर सकते हैं, ये आपके होल्डिंग्स पीएल है वो चेक कर सकते हैं। Which means whatever you have here, holdings कभी-कभी आपका जो वीकेंड्स पे होल्डिंग गलत दिखाते हैं कभी, तो उसको पैनिक मत कीजिएगा, बहुत बड़ा लॉस भी आपको दिखा सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है लॉसेज इसलिए दिखाई जाते हैं because lot of time the systems are being in updations, और उस अपडेशंस के बीच में हो सकता है आपके पास में जो है जो पोजीशंस हैं वो इनकरेक्ट हो। तो वीकेंड पे कभी भी पोजीशंस पे रिलाई मत कीजिए और पैनिक मत होजिए, क्योंकि जब आप पैनिक करेंगे तो आपको ये लगेगा कि आपका लॉस में चल रहा है। वीकेंड्स का जो है कब 80% of the time I would say avoid looking at your positions on weekend. वो आपको क्या दिखा रहे हैं उनको अवॉइड कीजिए, क्योंकि अभी मेरा I mean total profit but 13,000 loss दिखा रहे हैं, but I am not worried because it is quite often it happens like that. Okay, आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, right, and then option chain directly आप यहाँ से ओपन भी कर सकते हैं आपके चार्ट्स में। यहाँ भी स्ट्रेटजी मोड है, जैसे मैंने आपको बताया था मारुति का स्ट्रेटजी बताया था, मैंने आपको बताया था उसके लिए जो है निफ्टी के लिए स्ट्रैटेजी मैं आपको बताता हूँ, तो you can directly come out here. आपको अब एनएससी जाने की जरूरत नहीं है। अब 25 जून है, 30 जुलाई, you can use it. Volatility कम होती है नेक्स्ट उसमें जो है मंथ में, तो you have to stick to current month only, specially in stocks. हाँ, आपको अगर चाहिए बैंक निफ्टी एंड ऑल तो आप इंडेसेस में जाएंगे, देखिए indices, and from there you can go for Bank Nifty indices, option chain, and you can look for chart also, and here you go the chart here, it is 1 minute, change it to 1 day, and you can utilize your charts also, and simultaneously if you want option chain then you can look for option chain also. और इंडेक्स जो आप बताते हैं मेरे से, तो इंडेक्स का आपको सारा का सारा चार्ट्स आपको यहाँ से मिल जाएगा। It is pre plotted, आपको अलग-अलग उसको नहीं करना। अगर आपको बार-बार निफ्टी ओपन करने की आदत है तो आपको यहाँ से जो टिकलर्स हैं इसको भी आप यूज़ करके यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे आपके जो है नहीं समझ में आती कुछ चीज़ें, तो मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि हर प्लेटफॉर्म का एक वो होता है, तो आप यहाँ से जाके अपने सारे जो है overview, managing watch list, chart I Q, books, symbol information, funds, entry, तो आप सिर्फ यहाँ जाके आप उसके वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। Okay, so you have all these features. तो इसमें से मेरा जो बेस्ट है वो दो चीज़ें हैं। एक तो मुझे बार-बार Option Chain के लिए जाना नहीं पड़ता, दूसरा Basket Orders जो कि अभी ज़ीरोधा में अवेलेबल नहीं है, और ज़ीरोधा को जो पसंद किया जा रहा था आजकल वो था ट्रेडिंग व्यू की वजह से, अब वो ट्रेडिंग व्यू ना होके अब आपको यहाँ भी ट्रेडिंग व्यू पे मिल जाएगा। Okay, and for your P N L you don't have to go to the other screen, एक ही स्क्रीन पे सब कुछ है because नीचे आपके टिकलर्स चल रहे हैं यहाँ पे। So you can use entire this screen on one go. Okay, so guys ये था आज का हमारा टॉपिक, और जो आपके बहुत सारे क्वेश्चन थे जिसमें से आपके मेजर थे जो Basket Order को लेकर थे, तो Basket Order आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। और Basket Order में याद रखिएगा मिनिमम रिक्वायरमेंट जो होती है वो आपके पास में फुलफिल करने के लिए होना चाहिए। अगर 35,000 है तो 35,000 है, और अगर आपके पास में जो है you are a kind of option strategy person, तो इसकी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज अब ज़्यादा अट्रैक्टिव होते जाए। देखिए 95 पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हुआ है, uh, लेकिन सबसे ज़्यादा नए जो पुट आए हैं वो हुए हैं अभी uh, कहाँ पे, can you see here, 11 lakh 93 पे, और यहाँ पे 18 लाख हुए हैं 95 पे, और यहाँ पे हुए हैं। So which means this graph is going to tell you about this one. आप यस्टरडे ओ आई पे भी जा सकते हैं, आपके पास इन द मनी है, today's O I and yesterday O I, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। Okay, so guys that's about it. Hope you get your answers, and if in case you have any questions, queries, then you have the uh, options to write to us in the comment box. I'll be happy to answer all of them. Okay, so and uh, Enjoy your new platform which is here the trading view. अलग मत जाइए, यहीं पे यूज़ कीजिए, क्योंकि हमेशा मैं आपको कहता हूँ कि जब आप किसी भी ब्रोकर से, चाहे Upstox है, अगर आप किसी भी ब्रोकर से जो है प्लेटफॉर्म लेते हैं, because then you will get the real data. Trading view में अलग जाने का एक हमेशा एक डिसएडवांटेज ये होता है कि trading view is almost good but it's still a free website, so आप उसके डेटा को ऑथेंटिकेट चैलेंज नहीं कर सकते हैं। बट Upstox में जो रियल डेटा आता है, you can always rely on that one. Okay, and there are lot of indicators which are also coming in the coming time also, I have heard about it. तो हो सकता है आने वाले टाइम में और इंडिकेटर्स जो बहुत अच्छे हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं आप, and hope that will work. Okay, so take care everyone, have a nice day.